Hello and welcome. Concept of computer virus and latest antivirus का ये लेक्चर नंबर थ्री है। पहले लेक्चर में हमने मालवेयर के बारे में पढ़ा। सेकंड लेक्चर में हमने एक type of malware computer virus के बारे में पढ़ा। पहला नेटवर्क वायरस कौन, पहला एंटीवायरस कौन, पहला पीसी वायरस कौन, पहला एमएस डॉस वायरस कौन, पहला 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 एमएस विंडोज वायरस कौन, क्या सोर्सेज है, क्या इफेक्ट्स है, किस तरह प्रोटेक्ट कर सकते हो, ये सेकंड लेक्चर में हमने सब कुछ पढ़ा। और सेकंड लेक्चर में हमने ये भी पढ़ा क्या क्या टाइप्स होते हैं वायरस के, ये सारा कुछ आपने देख लिया, आराम से देख लिया। इसमें एक बात अगर याद रखना चाहो, शायद मुझे नहीं पता मैंने बोला पिछले लेक्चर में कि नहीं, लॉजिक बम जो होता है ना वो वायरस से अलग हट के एक बात याद रखनी है। वायरस रेप्लिकेट करता है, चाहे सेल्फ रेप्लिकेटिंग हो, एक्टिव रेप्लिकेटिंग हो या पैसिव रेप्लिकेटिंग हो, वायरस जो है वो रेप्लिकेट तो करता है ना, रेप्लिकेट वो करता है एक्शन में आने के बाद, फाइल को खोलने के बाद, लेकिन लॉजिक बम जो है ना वो रेप्लिकेट ही नहीं करता, डायरेक्ट टारगेट को हिट करता है, खराब करता है टारगेट को, बस कॉपीज नहीं बनाता। और भी बहुत सारी बातें हमने आपको बताई हुई हैं दूसरे लेक्चर में, वो देख लीजिए। आज है ये थर्ड लेक्चर, इसमें हम COMPUTER VIRUS के कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स देखेंगे। सबसे पहले स्पूफिंग या मैस्करेडिंग। स्पूफिंग या मैस्करेडिंग क्या होता है? मैस्करेडिंग अगर आप देखोगे इसका मतलब ही होता है फेक आइडेंटिटी। अगर आपने अपनी आइडेंटिटी फेक दिखाई तो आप मैस्करेडर हो। अगर आपने प्रिटेंड किया कि आप कोई दूसरा बंदा हो, फेक आइडेंटिटी दिखा के, दूसरा यूजर हो आप, फेक आइडेंटिटी दिखा के, आप मैस्करेडर हो। तो स्पूफिंग या मैस्करेडिंग से पता क्या चलता है? यह पता चलता है कि अटैकर जो अटैक करना चाहता है वो आइडेंटिफाई करता है एज अनदर पर्सन। मैंने आपके कंप्यूटर को अटैक किया, मैंने आपको आपके ईमेल को अटैक किया, मैंने आपके व्हाट्सएप को अटैक किया, मैंने आपको कॉलिंग को अटैक किया, मैंने आपको फेसबुक के को अटैक किया, मैं अटैकर हूं। क्या हूं मैं? अटैकर। मैं लेकिन आइडेंटिफाई करूंगा as another person. Another person का मतलब मैं ऐसा लगेगा आपको कि ये मेरा कोई दोस्त मुझे मैसेज कर रहा है, ये मेरा कोई दोस्त ईमेल कर रहा है, लेकिन मैं अटैकर हूं, मैं आपका फ्रेंड नहीं हूं, आपका भाई नहीं हूं, मैं अटैकर हूं। आपको लगेगा भाई मुझे बोल रहा है बैंक डिटेल्स देने को, आपको लगेगा भाई मुझे चाह रहा है, बोल रहा है कि अकाउंट में पैसे भरो, आपको लगेगा कि भाई मुझे बोल रहा है कि पासवर्ड दे दो, मुझे यूट्यूब पे वीडियो अपलोड करना है। लेकिन वो अटैकर आपकी यूट्यूब चैनल खाना चाहता है, वो अटैकर आपके पासवर्ड खाना चाहता है, वो अटैकर आपका व्हाट्सएप ग्रुप या व्हाट्सएप हटाना चाहता है, वो अटैकर आपकी इंफॉर्मेशन चाहता है। तो अटैकर अपनी जगह मतलब दूसरे बंदे की तरह आइडेंटिफाई होता है, मतलब फेक आइडेंटिटी दिखाता है, प्रिटेंड करता है कि ये एक अच्छा यूजर है।
और याद रखना, स्पूफिंग या मैस्करेडिंग में क्या होता है, अटैक, अटैकर आइडेंटिफाई करता है एज अनदर पर्सन या अथॉराइज्ड यूजर। कोई अथॉराइज्ड यूजर के बिहाफ पे आपको ये टेक्स्ट भेजता है, कोई अथॉराइज्ड यूजर के बेसिस पे ये उसका यूज करके, उसका, उसका नाम यूज करके, उसकी आईडी यूज करके आपको ये टेक्स्ट भेज रहा है। तो समझो इस बात को, इसमें unknown source as being known trusted source, attacker unknown source से काम कर रहा है, इस लैपटॉप से वो काम कर रहा है, आपको भेज रहा है, आपको भेज रहा है इस लैपटॉप से, लेकिन आपके भाई के फोन से ऐसे लगेगा कि आप, आपको मैसेज आ गई। तो अननोन सोर्स से ये as being known as trusted source, ऐसा ये एक्टिविटी, ये एक्चुअली एक एक्टिविटी है भाई, ये एक एक्टिविटी है, ठीक है ना, ये एक मेथड है जिसमें अटैकर अटैक कैसे करता है, अटैकर आइडेंटिटी अपनी बताता है दूसरी अथॉराइज्ड यूजर की। अटैकर अननोन सोर्स का इस्तेमाल करके अननोन सोर्स को इस तरह से इस्तेमाल करता है कि वो नून सोर्स लगे, नून ट्रस्टेड सोर्स लगे, थ्रू ए नेटवर्क। नेटवर्किंग के थ्रू ये अटैकर सब कुछ काम करता है। जैसे कि एग्जाम्पल, जैसे कि मैंने आपको बोला का इस स्पूफिंग के बहुत सारे टाइप्स हैं। कॉलिंग आईडी स्पूफिंग मतलब कि आपको कॉल आएगी अटैकर के थ्रू, लेकिन आपको लगेगा ये लेजिटिमेट कॉल है, ये अथॉराइज्ड कॉल है, ये ट्रस्टेड कॉल है, ये नून कॉल है, ये मेरे भाई की कॉल है, ये मेरे फादर की कॉल है। एग्जाम्पल दे रहा हूं। तो मकसद की बात यह है, आपको कॉल आएगी, हाँ बेटा मुझे दे दो वो अकाउंट डिटेल्स, हाँ बेटा ट्रांसफर कर लेना पैसा, हाँ बेटा वो ये, तो समझ आ रहा है ना, अटैकर ये अटैक करता है। इसमें आईपी, आईपी स्पूफिंग जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां से आपको सवाल आ सकते हैं। आईपी स्पूफिंग क्या होता है? अटैकर हाइड करेगा आईपी, प्रिटेंड करेगा टू बी लेजिटिमेट कंप्यूटर। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो, हर एक डिवाइस को एक इंटरनेट प्रोटोकॉल एड्रेस होता है, आईपी एड्रेस होता है, इंटरनेट प्रोटोकॉल एड्रेस, ठीक है। मान लो ये एक डिवाइस है, ये अटैकर है, क्या है? अटैकर है। इसका प्रोटोकॉल मान लो 123, एग्जांपल दे रहा हूं, ऐसा प्रोटोकॉल नहीं होता, 123 एक एड्रेस है इसका प्रोटोकॉल, आईपी एड्रेस, इसका आईपी इंटरनेट प्रोटोकॉल एड्रेस है ये 123, आईपी एड्रेस शॉर्ट में। ये इंटरनेट प्रोटोकॉल क्या है ये हम आगे पढ़ेंगे आराम से। तो ये है, मान लो एक, मतलब मान लो ये सर्वर है, सर्वर है ये फॉर एग्जाम्पल, ठीक है ना, ये फेसबुक का, व्हाट्सएप का, यूट्यूब का, किसी का भी मान लेते हैं, ये फेसबुक का सर्वर है, यूट्यूब का, यूट्यूब का सर्वर है। तो इस अटैकर ने क्या किया, इसने फॉर एग्जांपल यूट्यूब इस, इस नेटवर्क के थ्रू सर्वर को बेवकूफ बनाया या कोई भी, कोई भी खराब काम किया, लेकिन ये अटैकर चाहता है कि इसका नाम ना आ जाए, इसके डिवाइस का ये आईपी एड्रेस चेंज करता है, ये अपना आईपी एड्रेस हाइड करता है, प्रिटेंड करता है ये कि ये लेजिटिमेट कंप्यूटर है, प्रिटेंड करता है कि ये अथॉराइज्ड कंप्यूटर है, प्रिटेंड करता है कि ये ट्रस्टेड सोर्स वाला कंप्यूटर है, नून कंप्यूटर है ये।
ये मान लो आपकी, मेरी, उसकी उसकी, किसी के भी कंप्यूटर का आईपी एड्रेस चुराता है और सर्वर को लगता है ये मुझे ये वाला आईपी एड्रेस है, लेकिन फिर से बोलूँगा कंप्यूटर है, ये अटैकर हूँ, ये पता है ये आपका मोबाइल है, लैपटॉप है, आपके आईपी एड्रेस का नाम है 111। तो ये है इंटरनेट के जरिए कोई काम कर रहा है, चलो अमेजॉन पे शॉपिंग करनी है, अमेजॉन सर्वर है ये मान लेते हैं, सर्वर बहुत बड़ा कंप्यूटर है जो रिकॉर्ड करता है सारी चीजें, चलो अमेजॉन का मान लेते हैं। तो ये जो अटैकर है वो अपना आईपी एड्रेस जो उसका 123 है वो छुपा के रखेगा, वो आपका आईपी एड्रेस यूज करेगा और आपके आईपी एड्रेस से ये कोई भी काम अमेजॉन पे या किसी भी सर्वर के साथ या इंटरनेट पे कोई भी काम करेगा। जब पकड़ेंगे तो आपको पकड़ेंगे, ये तो बच गया, इसका तो कोई एड्रेस है ही नहीं। इतना ही नहीं, बहुत सारे तरीके होते हैं। अपना आईपी एड्रेस हाइड किया, प्रिटेंड किया कि ये लेजिटिमेट कंप्यूटर है, कि ये अच्छा कंप्यूटर है, ये रोज शॉपिंग करता था बेचारा, लेकिन इसका नाम खराब कर दिया किसने, इस अटैकर ने। तो अटैकर हाइड करता है अपना आईपी। आईपी स्नूफिंग क्या होती है? अटैकर हाइड करता है इसका अपना आईपी, प्रिटेंड करता है कि ये एक अच्छा लेजिटिमेट कंप्यूटर है, सर्वर को पता नहीं चलता, वो इंटरनेट के थ्रू दे देता है अमेजॉन और बाकी यूजर और आईडी जो भी कुछ भी आप कर सकते हो। इसके अंदर भी पढ़ेंगे ना, बहुत सारी चीजें हैं, बहुत सारे टाइप्स हैं, लेकिन हमें इतना ही जानना है, ठीक है। यहां तक आपने देखा। इतना ही नहीं भाई, ईमेल स्पूफिंग होती है। ईमेल के जरिए आपको फेक कॉल आएगी, लेकिन आपको लगेगा ये लेजिटिमेट कॉल है, ये लेजिटिमेट यूजर है, ये ट्रस्टेड यूजर है। ईमेल के थ्रू, व्हाट्सएप के थ्रू लगेगा आपको कि ये लेजिटिमेट ट्रस्टेड, लेकिन असल में वो फेक आइडेंटिटी यूज करके आपको बेवकूफ बना रहा है। सलामी टेक्निक, स्लाइसिंग टेक्निक या तीसरा नाम इसका पेनी शेविंग। क्या होता है ये पेनी शेविंग, सलामी टेक्निक या slicing technique? Slicing salami technique क्या होता है ये? ये ड्रॉ करता है small amount of money from large people accounts. बहुत सारे लोग हैं, पचास पांच लाख लोग हैं, फाइव लाख लोग हैं, हर एक बंदे से एक एक रुपए अकाउंट से चुराता है ये। दो दो रुपए, तीन तीन रुपए, चार चार रुपए, चार रुपए के आप बैंक में नहीं जाओगे, आपके बैंक से चार रुपए कट गए, आप बैंक में नहीं जाओगे। पांच रुपए बैंक से दस रुपए तक भी आप नहीं जाओगे बैंक में कि दस रुपए क्यों कट गए। फॉर एग्जाम्पल, तो दस रुपए इंटू फाइव लाख का ये करता है, कितना हुआ ये इसका पैसा? पांच लाख लोगों के साथ दस दस रुपए काटे, ये तो पचास लाख हुए ना कि पांच करोड़ हो गए, पता नहीं, आप हिसाब कर लेना। मकसद की बात सिर्फ इतनी है, कि पाँच लाख लोगों का ये दस दस दो दो तीन तीन रुपए चुराता है, लेकिन उसका रिजल्ट दस लाख, पंद्रह लाख, बीस लाख, पचास लाख निकलता है। तो ड्रा करता है ये सलामी technique, slicing technique, penny shaving एक ऐसा मेथड है, एक ऐसी टेक्निक है, ये सारी टेक्निक्स ही हैं, ये भी एक मेथड है, टेक्निक है, जिसमें अटैकर क्या करता है, इसमें अटैकर क्या करता है, इस टेक्निक का इस्तेमाल करके अटैकर छोटा छोटा पैसा लेता है बहुत सारे लोगों से, और माइनर अटैक जो पांच पांच रुपए वाला अटैक है वो रिजल्ट उसका मेजर अटैक होता है। पांच पांच रुपए दस दस रुपए ले लिए, लेकिन पचास लाख रुपए उसने कमा लिए, तो बड़ा रिजल्ट निकलता है अटैकर का। और ये सारे इलीगल मेथड्स है भाई। लीगल ये तभी होगा जब आपको गवर्नमेंट इजाजत देगा स्पाइंग करने के लिए या कोई, कोई, कोई फ्रूटफुल काम करने के लिए, ठीक है ना, किसी क्रिमिनल को पकड़ने के लिए किसी टाइम हो सकता है, लेकिन ये तो बिल्कुल ही इलीगल है। इवेस ड्रॉपिंग क्या होता है? देखो इवेस ड्रॉपिंग क्या होता है, अगर ये लीगल भी हो सकता है और इलीगल भी हो सकता है। ये इवेस ड्रॉपिंग ये डिपेंड करता है कि किसकी आप प्राइवेट कन्वर्सेशन सुन रहे हो, क्या ये कोई क्रिमिनल को आ, आप पकड़ने के लिए कर रहे हो। ये दो आपस में बात कर रहे हैं, हाय हेलो कैसे हो ठीक हो, आपस में ये फोटो शेयर कर रहे हैं, आपस में ये वीडियो कॉलिंग कर रहे हैं, आपस में ये फोन पे बात कर रहे हैं, आपस में ये व्हाट्सएप से फेसबुक से किसी भी से टेक्स्ट शेयर कर रहे हैं। इवेस ड्रॉपिंग क्या होता है कि इन दोनों की कन्वर्सेशन सुनना, इन दोनों की कम्युनिकेशन देखना, फोन कॉल, वीडियो कॉल या इन दोनों की मैसेजेस को रिकॉर्ड करना, सुनना। इवेस ड्रॉपिंग लीगल भी हो सकता है अगर आप क्रिमिनल को कवर करना चाहते हो, क्रिमिनल की बात सुनना चाहते हो। इस उसके लिए आपको लेना पड़ेगा वो, उसके लिए आपको लेना पड़ेगा, क्या बोल रहा हूं मैं कि ये दो बंदे हैं कि आपस में ये बात शेयर करते हैं, तीसरा बंदा इनकी सेक्रेटरी लिसन करता है इंफॉर्मेशन या इनके मैसेजेस को रिकॉर्ड करता है, देखता है। तो इसी को बोलते हैं, इस टेक्निक को बोलते हैं इवेस ड्रॉपिंग, ठीक है। लीगल भी ये हो सकता है अगर वो आपको मिल रहा है अप्रूवल। अब एक बात है कि ऑथराइज्ड रियल टाइम इंसेप्शन है, ये इंटरसेप्शन, इंटरसेप्शन है, ये आप इंटरप्ट कर रहे हो इन दोनों के बीच में, इंटरसेप्शन कर रहे हो, लेकिन अनऑथराइज्ड रियल टाइम आपके पास अथॉरिटी नहीं होती है, क्योंकि इन दोनों की अगर गवर्नमेंट भी हो ना आप, इन दोनों का फंडामेंटल राइट वायलेट होता है। अगर इसको पता चलेगा, चाहे ये क्रिमिनल भी हो, ये बोलेगा मेरा कैसा, मेरे, मेरे अथॉरिटी के बगैर कैसे किया आपने, क्या कोई कानून बना है इसके ऊपर, मेरा फंडामेंटल राइट टू प्राइवेसी कहाँ गई। तो अगर आप कोई भी हो ना, चाहे आप गवर्नमेंट भी हो, आप अनऑथराइज्ड माना माने जाते हो और रियल टाइम इंसेप्शन है ये, आप रियल टाइम में ही सुनोगे, ऐसा नहीं कि आप जिस वक्त ये कॉल चल रही है आप उसी टाइम वो सुन रहे हो, जिस वक्त ये मैसेजेस हो रहे हैं उसी टाइम देख रहे हो, तो इसी को बोलते हैं रियल टाइम इंसेप्शन। ओके, तो ईव्सड्रॉपिंग क्या होती है? ये अनऑथराइज्ड रियल टाइम इंसेप्शन होती है, जिसमें एक बंदा क्या करता है इस टेक्निक को इस्तेमाल करके सेक्रेटली सुनता है प्राइवेट कन्वर्सेशन को या कम्युनिकेशन को, जो फोन कॉल्स हो, वीडियो कॉल्स हो या मैसेजेस हो। ओके, उसके बाद है की लॉगर। की लॉगर का दूसरा नाम है की स्ट्रोक लॉगिंग या कीबोर्ड कैप्चरिंग। इससे क्या काम करता है अटैकर, किस तरह का यह मेथड है, इस मेथड को, इस टेक्निक को इस्तेमाल करते हुए क्या निकलता है। देखो भाई, क्या करता है अटैकर, रिकॉर्ड करता है की स्ट्रोक्स। आपने फेसबुक खोला, व्हाट्सएप खोला, आपका पासवर्ड होता है ना, पासवर्ड होता है ना, तो आपने ए दबाया, बी दबाया, वन दबाया, टू दबाया, थ्री दबाया, एट the rate, अब ये पासवर्ड आपका है। ये पासवर्ड आपने की को स्ट्रोक किया ना, आपने कीज को दबाया ना अपने कंप्यूटर के ऊपर, आपने मोबाइल के ऊपर टच तो किया ना, कीज को तो दबाया ना, तो उन्हीं कीज को ये टेक्निक के थ्रू रिकॉर्ड किया जा सकता है। और जब आपके पासवर्ड को ही रिकॉर्ड किया गया, आपके ईमेल को रिकॉर्ड किया गया, तब तो आपकी फेसबुक को भी हैक किया जा सकता है, व्हाट्सएप को भी, ईमेल को भी, चैनल को भी। इतना ही नहीं, कोई भी इंफॉर्मेशन कॉन्फिडेंशियल होती है ना, जिसको अक्सर पासवर्ड रखता है बंदा, जो प्राइवेट इंफॉर्मेशन होती है जिसको अक्सर पासवर्ड रखता है बंदा, वो भी आपकी इंफॉर्मेशन खत्म हो जाएगी। अरे आपके बैंक डिटेल्स में आप पासवर्ड डाल रहे हो ना, वो भी आपकी इंफॉर्मेशन ली जाएगी। In short, key logger, key stroke logging, keyboard capturing एक ऐसी टेक्निक है जिसमें अटैकर रिकॉर्ड कर सकता है की स्ट्रोक्स, जिसमें वो चुरा सकता है पासवर्ड्स को, confidential information access, confidential information जहां पे कोई नहीं जाना चाहता है, आप चाहते हो, वो भी वो एसेस कर सकता है, वहां पे भी वो जा सकता है। जिसमें आपने पासवर्ड रखा है जो बहुत प्राइवेट इंफॉर्मेशन है, वहां पे भी वो जा सकता है, इवन के बैंक डिटेल्स भी वो ले सकता है। उसके बाद है फिशिंग। फिशिंग एक ऐसा स्कैम है, एक ऐसा टेक्निक है, एक ऐसा मेथड है जिसमें अटैकर आपको फेक वेबसाइट्स आपके सामने लैपटॉप मोबाइल में लाता है। फेक वेबसाइट्स जब आप एंटर करते हो तो आपकी सारी सेंसिटिव इंफॉर्मेशन चली जाती है अटैकर के पास। लेकिन जब ये फिशिंग में आपके सामने फेक वेबसाइट आती है तो ऐसा लगता है कि वो लेजिटिमेट साइट है, वो ऑथराइज्ड साइट है, वो एक मतलब बहुत ही बड़ी साइट है, उस पर ट्रस्ट कर सकते हैं।
वो ऐसा लगेगा फेक वेबसाइट जैसे कि अमेजॉन, वो अमेजॉन का फोटो ही रखेगा, अमेजॉन की स्पेलिंग ही रखेगा, बस लास्ट में लिखेगा उसको अमेजॉन सी। आपको इस सी पे ध्यान नहीं जाएगा, अमेजॉन का टैग रखेगा, अमेजॉन का टाइटल रखेगा, अमेजॉन के जैसा फॉर्मेट ही डालेगा, अमेजॉन के जैसे नीचे बराबर सेम टू सेम चीजें आपको मिलेंगी। आपको लगेगा अमेजॉन पे शॉपिंग कर रहे हैं, लेकिन असल में आप अमेजॉन सी पे शॉपिंग कर रहे हैं। अब चलो ठीक है, आपने खरीद लिया सामान और आपको सामान तो नहीं मिला क्योंकि ये फेक वेबसाइट है, ये फिशिंग है, fake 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 website है। प्रॉब्लम दूसरी है, जब जब आप अमेजॉन पे डायल करोगे, अपना पासवर्ड डालोगे, अपने बैंक डिटेल्स डालोगे, अपने क्रेडिट कार्ड की इंफॉर्मेशन डालोगे, यूजर नेम और पासवर्ड डालोगे, वो सारा कुछ चला जाएगा। शॉपिंग तो दूर की बात, आपका बैंक डिटेल ही चला गया सारा कुछ उसके पास। तो फेक वेबसाइट पे जब आप एंटर करते हो अपनी सेंसिटिव इंफॉर्मेशन, आपके credit card, user name, password, ये सारी इंफॉर्मेशन अटैकर के पास चली जाती है। इसी स्कैम को बोलते हैं फिशिंग स्कैम। लेकिन अटैकर अगर, अगर फेल हो जाता है, अटैकर अटेम्प्ट करता है, मतलब आपके सामने वेबसाइट को ला लिया उसने, ये देख के भी क्या आप मोबाइल की किसकी नीड है आपको, आपने, आप गए अमेजॉन के पास, उधर गए और सामने आपको आ गए एक सस्ता वाला मोबाइल, और ये मोबाइल सस्ते रखते हैं। कभी आप याद रखना, शॉपिंग करोगे जब आपको एक्स्ट्रा चीज सस्ता मिलेगा, बहुत ज्यादा सस्ता मिलेगा, याद रखना वो भाई फेक है, आपका बैंक डिटेल खत्म होने वाला है, बैंक में एक रुपए नहीं रहने वाली है। इंपॉर्टेंट बात यह है कि अटैकर फिशिंग के जरिए अगर फेल होता है, अटेम्प्ट करता है लेकिन कोई उसको क्लिक नहीं करता, अटेम्प्ट करता है, सामने लाता है लेकिन कोई उसको क्लिक नहीं करता, उस पर कोई ध्यान नहीं देता है, उसको बोलते हैं फिशिंग ट्रिप्स। वो ट्रिप करता है, फिशिंग ट्रिप वो करना चाहता है लेकिन वो फेल हो जाता है। याद रखना, फिशिंग के अटेम्प्ट्स जो हैं, अटेम्प्ट करना फिशिंग का, उसको बोलते हैं, वो ट्रिप करता है फिशिंग का, फिशिंग ट्रिप्स उसको बोलते हैं, ठीक है ना। अटेम्प्ट्स करना उसी को बोलते हैं फिशिंग ट्रिप्स। और जितनी बार वो फेल होगा उतने ज्यादा वो फिशिंग ट्रिप्स करेगा, उतने ज्यादा वो अटेम्प्ट्स करेगा। हैकिंग, हैकिंग और क्रैकिंग, अक्सर इसमें कंफ्यूजन होता है, क्या है भाई हैकिंग, क्या है भाई क्रैकिंग। देखो भाई, हैकिंग होता है, और याद रखना हैकिंग हमेशा गलत नहीं होता, क्रैकिंग हमेशा गलत होता है। क्रैकिंग इलीगल है, लेकिन हैकिंग इलीगल भी हो सकता है और लीगल भी हो सकता है, डिपेंड करता है आप कैसे हैकिंग करते हो। हैकिंग क्या है? एक ऐसा मेथड है, एक ऐसी टेक्निक है जिससे हैकर इंट्रोड्यूस करता है एल्स कंप्यूटर और नेटवर्क, किसी दूसरे कंप्यूटर या नेटवर्क में वो घुस जाता है और वहां पे काम करता है। हैकर घुस जाता है किसी दूसरे कंप्यूटर या दूसरे के नेटवर्क के अंदर और वहां पे वो काम करता है विद और विदाउट ऑथराइजेशन।
विदाउट अथॉरिटी के या विदाउट अथॉरिटी के वो वहां पे जाता है, ठीक है, विदाउट अप्रूवल के या विदाउट विद, विद अप्रूवल के वो वहां पे जाता है, दूसरे कंप्यूटर में या दूसरे नेटवर्क में जाता है हैकर, फॉर गुड और बैड रीजन, किसी अच्छे काम से या बुरे काम से। अब एक बात याद रखना, ये हमेशा इलीगल नहीं होता, क्योंकि व्हाइट हैट्स, ब्लैक हैट्स और ग्रे हैट्स में हैकर्स को कैटेगराइज किया गया है। इसमें से जो इलीगल वाले हैं वो है ब्लैक हैट्स वाले, जो लीगल वाले हैं वो है व्हाइट हैट्स और ग्रे हैट्स। अब समझो बात को, white hat attacker, white hack hacker, असल में hacker hacker hacker, white hats hacker कौन है याद रखना। एक ऐसा हैकर जो कि एक ऑर्गेनाइजेशन ने जॉब पे रखा है किसी को, जैसे हमारी वेबसाइट को हमें लगता है हैकिंग हो सकती है, हम आप में से किसी बच्चे को हैकिंग जॉब देंगे, अपने ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जॉब देंगे। हैकर तो है वो, लेकिन वो व्हाइट हैट हैकर है, ठीक है। अब हैकर और हैकिंग में क्या फर्क है? हैकिंग होता है जो हैकिंग करना, सॉरी प्रोसीजर टेक्निक है ये, जी, जो इस बंदा, जो बंदा इस टेक्निक को करता है उसको बोलते हैं हैकर। हैकिंग तो टेक्निक है, हैकिंग तो एक मेथड है, लेकिन जो बंदा करता है उसको बोलते हैं हैकर। लेकिन हैकर में मैं आपको बोलूंगा व्हाइट हैक हैट्स हैकर, क्योंकि आपको हमने रखा हुआ है अपनी सिक्योरिटी के लिए। आप अपनी ओन सिक्योरिटी को चेक करते हो और बैलेंस करते हो, कहां पे खराबी है ठीक करते हो। आप अपने ही ऑर्गेनाइजेशन को हैक प्रूफ बना, बनाने के लिए काम करते हो, तो आप अपनी ऑर्गेनाइजेशन को बचाते हो, हैक प्रूफ उसको बनाते हो कि कोई दूसरा बंदा हैकिंग ना करे। तो आप तो जॉब कर रहे हो भाई एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, आप तो अच्छे वाले हैकर हो, आप कहां से इलीगल हो? आप तो अपनी ऑर्गेनाइजेशन को हैक प्रूफ बनाना, बना रहे हो, उसकी सिक्योरिटी चेक कर रहे हो, तो आप तो अच्छे बंदे हो। आपको बोला जाएगा व्हाइट हैट्स हैकर, आप इलीगल नहीं हो। दूसरा होता है ब्लैक हैट्स हैकर, ये बहुत इलीगल होता है। ये किसी कंपनी के अंदर काम नहीं करता कि कंपनी के अंदर काम कर रहा है और उनकी हैकिंग को सिक्योर बनाएगा, हैक प्रूफ बनाएगा। ये अपने पर्सनल फायदे के लिए काम करता है। ये डिस्ट्रॉय करता है, स्टील करता है या लॉक करता है किसी कंप्यूटर को, किसी नेटवर्क को, किसी जगह इंफॉर्मेशन को। इवन कि ये देख सकता है एक बंदा कौन सी वेबसाइट्स को विजिट करता है मोस्ट, और फिर वहां पे एड्स को बताता है, एडवेयर को बताता है, जो एडवेयर चलाता है, भाई ये मोबाइल वाला ज़्यादा ढूंढता है ये बंदा, इसको मोबाइल दे दो। ये ज़्यादा मूवीज़ ढूंढता है, इसको मूवीज़ दे दो। ये ज़्यादा लेक्चर्स ढूंढता है, इसके लैपटॉप में लेक्चर्स वाले ऐड डालो। तो ये ब्लैक हैट्स काम क्या करते हैं?
पर्सनल फ़ायदे के लिए काम करते हैं, पैसों के लिए काम करते हैं ये, किसी कंपनी के बोलने पे या किसी ऑर्गेनाइजेशन के बोलने पे या ये खुद के बदले के लिए ये डिस्ट्रॉय कर सकते हैं इंफॉर्मेशन, स्टील कर सकते हैं इंफॉर्मेशन, लॉक कर सकते हैं किसी कंप्यूटर की इंफॉर्मेशन को, देख भी सकते हैं कौन से बंदा कौन सी वेबसाइट को विजिट करता है मोस्ट और एड्स वेड्स और बाकी चीज़ें उसके सामने लाता है। ग्रे हैट्स, ये ऐसे हैकर्स होते हैं जो कि वॉलंटरली एक्ट्स करते हैं। किसी को लगता है मुझे हैकिंग बहुत अच्छी आती है और वो कभी हैकिंग के दौरान देख लेता है, चेक करता है, हाँ भाई उस कंपनी को खतरा है, उस कंट्री को खतरा है, उस गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन के डाटा को खतरा है, उधर खतरा है, इधर खतरा है। वो चेक करता है वॉलंटरीली बेसिस पे और नोटिफाई करता है नेटवर्क एडमिन को, भाई खतरा है, खतरे से बचने की कोशिश करो, ये ये सामान है खतरे के से बचने के, मैंने इसमें ये फील किया, ये पॉजिटिव है, ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है, वगैरह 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 वगैरह। Grey hater, grey hacker, sorry grey hats hacker volunteer hacker होता है और कंपनी इसको कुछ फायदा भी देती है बाद में, क्या आपने हमको बचा दिया, गुड। क्रैकिंग हैकिंग ही है, लेकिन हैकिंग का ये वाला टाइप क्रैकिंग है, इस बात को समझो। क्रैकिंग जो है ये इलीगल है ब्लैक हैट्स की तरह, ये ओनली फॉर बैड पर्पस होता है ब्लैक हैट्स की तरह, ओनली ब्लैक हैट्स क्रैकिंग में आते हैं। क्रैकिंग क्या है? ये ब्रेक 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 ब्रेक, ये वर्ड याद रखना, ब्रेक अक्सर आता है ये सवाल। ये तोड़ता है नेटवर्क सिक्योरिटी को, ये तोड़ता है पासवर्ड्स को, क्रैक करता है पासवर्ड्स को, तोड़ता है नेटवर्क सिक्योरिटी को, तोड़ता है पासवर्ड्स को, क्रैक करता है, स्टील करता है इंफॉर्मेशन, डाटा को डिस्ट्रॉय करता है, लॉक करता है इंफॉर्मेशन, नेगेटिव पर्पस के लिए क्रैकिंग होती है। इसीलिए क्रैकिंग है हंड्रेड परसेंट इलीगल, हैकिंग है लीगल भी इलीगल भी, डिपेंड कर सा, डिपेंड करता है कौन सी हैकिंग है, व्हाइट है हैकिंग है, ब्लैक है कि ग्रे है। ओके, उसके बाद है लास्ट में सॉफ्टवेयर पायरेसी। भाई सॉफ्टवेयर पायरेसी क्या होता है? अगर आपके पास कोई सॉफ्टवेयर है, ए सॉफ्टवेयर, और आप इसको खरीदते हो दस डॉलर में, ये है पेड सॉफ्टवेयर, ये है closed source software, open source नहीं, क्लोज्ड सोर्स, सोर्स कोड भी बंद है और पेड भी है ये software. Software A for example, A नाम है इस सॉफ्टवेयर का। सॉफ्टवेयर पायरेसी क्या होता है? ये एक ऐसी टेक्निक है, ये सारी टेक्निक्स है, मैंने बोला ना सारी की सारी टेक्निक्स हैं। ये एक ऐसा मेथड है, ऐसा टेक्निक है जिसमें हैकर, डेवलपर, जिस जो भी ये हैकिंग करना चाहता है वो क्या करता है, वो इलीगली कॉपिंग कॉपी करता है इस सॉफ्टवेयर को जो कि परचेज्ड सॉफ्टवेयर है, जिस सॉफ्टवेयर को बंदे खरीदते हैं, जिस सॉफ्टवेयर को पेड रखा गया है, जिसका सोर्स कोड भी बंद रखा गया है। बहुत ज्यादा सॉफ्टवेयर है और बहुत ज्यादा पैसे देने पड़ते हैं लोगों को, और आप उसको इलीगली कॉपी करते हो विदाउट ओनर्स परमिशन। मैंने आपको वीडियो दिया और हमारे परमिशन के बगैर आप उस वीडियो को कॉपी करते हो और बेचते हो कहीं पे। वही है सॉफ्टवेयर पायरेसी। इलीगली कॉपी करना सॉफ्टवेयर, सॉफ्टवेयर को, परचेज वाले सॉफ्टवेयर को विदाउट ओनर्स परमिशन। कॉपी करके क्या करोगे? कॉपी करके मॉडिफाई भी कर सकते हो आप, स्टील भी कर सकते, सेल भी, सेल भी कर सकते हो। अगर, अगर कोई दस डॉलर में देता है, आप दो डॉलर में, एक डॉलर में दोगे। फ्री डिस्ट्रीब्यूशन भी आप कर सकते हो अगर आपको शरारत है इस सॉफ्टवेयर कंपनी की। और एक बात, stealing software that is legally protected. Software piracy तभी होती है, ऐसे नहीं कि सॉफ्टवेयर ने किसी ने किसी ने फॉर एग्जांपल फ्री वाला सॉफ्टवेयर रखा, आप डाउनलोड करते हो, कॉपी करते हो और शेयर करते हो, वैसा कोई नहीं है प्रॉब्लम। सॉफ्टवेयर पायरेसी वहां पे होती है जहां पे लीगली प्रोटेक्टेड सॉफ्टवेयर होता है। आप तो चोरी करते हो, आप तो कॉपी करते हो, लेकिन लीगली प्रोटेक्टेड सॉफ्टवेयर को ही आप कॉपी करके, मॉडिफाई करके, सेल वेल करके, डिस्ट्रीब्यूट करके या मॉडिफाई कर, करने के बगैर ही आप सेल कर रहे हो। तो इतना ही नहीं, सॉफ्टवेयर पायरेसी में आप क्लोज्ड सोर्स को भी, ये क्लोज्ड सोर्स जो है ना, सोर्स कोड, उसको भी क्रैक करते हो और उसको बाद में फ्री बनाते हो या छोटे पैसे में कमाते हो। तो ये एक ऐसी टेक्निक है जिसमें सॉफ्टवेयर के साथ चोरी की जाती है, सॉफ्टवेयर को चोरी की जाती है और सॉफ्टवेयर को जो अक्सर, ये अक्सर होता है परचेज सॉफ्टवेयर के साथ ही, क्योंकि फ्री में क्या चोरी करेगा, वो तो हर जगह है। ये अक्सर होता है परचेज्ड वाले सॉफ्टवेयर के साथ ही, ठीक है। आप कॉपी करते हो परचेज्ड वाले सॉफ्टवेयर को और कॉपीज निकालते हो, बनाते हो, सेल करते हो, डिस्ट्रीब्यूट करते हो, फ्री में भी करते हो ओनर की परमिशन के बगैर। और ये उन्हीं सॉफ्टवेयर में सॉफ्टवेयर पायरेसी होती है जिनकी लीगली प्रोटेक्शन होती है। फ्री में अगर किसी ने दे दिया तो आप उसके साथ छेड़खानी करना चाहते हो तो वो सॉफ्टवेयर पायरेसी में नहीं आता है। तो ये क्लियर हुआ। Okay, bye.